Hello everyone, last lecture में हमने डिस्कस किया था माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, ऐसे न्यूट्रिएंट जो हमें स्मॉल क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं। उसमें हमने डिस्कस किया था विटामिन्स एंड मिनरल्स, और आज जो हम एक माइक्रो न्यूट्रिएंट डिस्कस करने वाले हैं वो है रफेज। तो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है रफेज। रफेज जो है वो ऐसा पार्ट होता है प्लांट का जो हमें कोई न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कर रहा है, हमें उससे कोई भी न्यूट्रिएंट नहीं मिलता और ना ही ऐसे सब्सटेंस मिलते हैं जो हमारी ग्रोथ करेंगे या डैमेज जो सेल्स हैं उनको रिपेयर करेंगे। जो रफेज होता है वो हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाता, फिर भी ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसके इंटेक से जो है वो डाइजेशन जो है वो अच्छा रहता है, इसीलिए रफेज की रिक्वायरमेंट होती है। It does not provide any nutrient. It does not provide any nutrients. ये कोई न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कर रहा है, फिर भी ये जो है रिक्वायर्ड है for proper digestion, required for proper digestion. Proper digestion के लिए इसकी रिक्वायरमेंट होती है। ये प्रिवेंट करता है कॉन्स्टिपेशन को, प्रिवेंट्स कॉन्स्टिपेशन को प्रिवेंट करता है। इसको फाइबर्स भी बोलते हैं, रफेज को फाइबर्स भी बोलते हैं। तो ये रफेज जो है वो एक ऐसा पार्ट होता है प्लांट का जो डाइजेस्ट नहीं कर सकते हम और ना ही कोई न्यूट्रिएंट वो प्रोवाइड कर रहा है, फिर भी वो रिक्वायर्ड होता है फॉर प्रॉपर डाइजेशन, और वो क्या कर रहा है, कॉन्स्टिपेशन को होने से रोक रहा है। ये जो है सारे फ्रूट्स में हमें मिलेगा। इसके जो सोर्सेज हैं वो हैं फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, इन सब में हमें जो है फाइबर्स मिलते हैं। अब जो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे वो है फैक्ट्स रिलेटेड टू फूड। कुछ जो है फूड रिलेटेड फैक्ट्स जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बैलेंस डाइट, उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, उसके बाद कैलोरिफिक वैल्यू वो क्या होती है, आ, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। फिर खुद हम मिसकंसेप्शन रिलेटेड टू फूड वो हम डिस्कस करेंगे। तो जो नेक्स्ट है हमारा वो है food related facts. Food related फैट्स। इसमें सबसे पहले है बैलेंस्ड डाइट। सबसे पहले जो है वो हम पढ़ेंगे बैलेंस्ड डाइट। बैलेंस्ड डाइट एक ऐसी डाइट है जिसमें सारे न्यूट्रिएंट एक राइट प्रपोर्शन में जो है प्रेजेंट रहते हैं, एकदम अप्रोप्रिएट अमाउंट में प्रेजेंट होंगे। जितने भी न्यूट्रिएंट्स हमने पढ़े हैं, carbohydrate, fats, protein, vitamins, minerals, roughage, ये सब जो है एक अप्रोप्रिएट अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, एक राइट अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, उसको हम बोलते हैं बैलेंस्ड डाइट। और ये डाइट क्यों ज़रूरी होती है? क्योंकि अगर एक बैलेंस डाइट है जिसमें सारे अमाउंट का, सारे न्यूट्रिएंट्स का जो अमाउंट है वो बैलेंस्ड है, तो वो हमें सफिशिएंट अमाउंट की एनर्जी प्रोवाइड करेगा, ग्रोथ के लिए मटेरियल प्रोवाइड करेगी ऐसी डाइट। उसके अलावा जो भी डैमेज सेल्स हैं उनके लिए जितनी भी उनके रिपेयर के लिए जितने भी मटेरियल्स की रिक्वायर्ड है, रिक्वायरमेंट है, वो ये सब बैलेंस डाइट प्रोवाइड करेगी अगर उसमें सारे न्यूट्रिएंट एक प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट है तो। तो इसीलिए ये हमें इम्पॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंट, जो है बैलेंस डाइट इसीलिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सारे न्यूट्रिएंट एक प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट रहेंगे तो सारे न्यूट्रिएंट जो अपना अपना फंक्शन करते हैं वो हमारी बॉडी में वो कर सकेंगे। तो बैलेंस डाइट हो गई the diet which contain which contains all the nutrients in right proportion, उसको हम क्या बोलते हैं? बैलेंस डाइट। अब राइट प्रपोर्शन क्या होगा? कोई भी एक बैलेंस डाइट है तो उसमें जितने भी हमने न्यूट्रिएंट्स पढ़े, जैसे हमने पढ़ा था न्यूट्रिएंट्स कार्बोहाइड्रेट, तो जो डाइट होगी बैलेंस डाइट उसमें कार्बोहाइड्रेट भी प्रेजेंट होना चाहिए। हमने फिर प्रोटीन्स भी पढ़े, फैट्स भी पढ़े, मिनरल्स भी पढ़े, विटामिन्स भी पढ़े, तो ये सारे एक प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट होना है। अगर कोई भी एक, अगर हम ऐसी डाइट ले रहे हैं जिसमें सिर्फ कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट ही है, बाकी प्रोटीन फैट्स विटामिन्स नहीं है, तो हम उसको बैलेंस डाइट नहीं बोल सकते। तो बैलेंस डाइट एक ऐसी डाइट है जिसमें सारे न्यूट्रिएंट एक राइट प्रपोर्शन में है, तो उसी को हम बैलेंस डाइट बोलेंगे। बैलेंस डाइट जो नॉर्मल होती है एक नॉर्मल पर्सन के लिए, तो उसमें जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं उनका जो अमाउंट होता है वो होगा सिक्सटी परसेंट, क्योंकि, अ, हमें पता है कि जो कार्बोहाइड्रेट होता है वो इमीडिएट सोर्स होता है एनर्जी का। अगर हमारी बॉडी को एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है तो वो सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट ही यूज़ करती है। तो, अ, जो कार्बोहाइड्रेट का अमाउंट होगा वो होगा सिक्सटी परसेंट। देन फैट्स का अमाउंट जो होगा वो 15%, प्रोटीन का अमाउंट, प्रोटीन्स का जो, अ, परसेंटेज होगा वो होगा 25%। उसके बाद जो विटामिन्स हैं एंड मिनरल्स हैं वो ट्रेस अमाउंट में प्रेजेंट होगा, ट्रेसेस में प्रेजेंट होगा, क्योंकि हमने डिस्कस किया था कि विटामिन्स और मिनरल्स हमें इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में रिक्वायर्ड नहीं होते जितना कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट्स होते हैं। तो इनका जो है विटामिन्स और मिनरल वो ट्रेस अमाउंट में, मतलब माइन्यूट क्वांटिटी में भी सफिशिएंट होता है। अगर किसी डाइट में ये सारा अमाउंट प्रेजेंट है कि कार्बोहाइड्रेट उसमें 60% है, फैट्स 15% है, प्रोटीन 25% है, विटामिन्स जो हैं वो एंड मिनरल्स ट्रेस अमाउंट में है, तो ऐसी डाइट को हम बोलते हैं बैलेंस डाइट। अब ये डाइट जो है वो वेरी करती है पर्सन टू पर्सन, पर्सन की कंडीशन कैसी है, कौन सी एज है उसकी, तो इन सब पे जो है, अ, बैलेंस डाइट डिपेंड करती है कि उसकी डाइट में जो है अमाउंट कितना होना चाहिए न्यूट्रिएंट का। लेकिन एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन के लिए जो डाइट होती है बैलेंस, उसमें ये, अ, यही प्रपोर्शन होता है सारे न्यूट्रिएंट्स का। अब जो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे वो है कैलोरीफिक वैल्यू। अब कैलोरीफिक वैल्यू मतलब कि अगर, अ, कितनी एनर्जी रिलीज हो रही है जब 1 ग्राम ऑफ फूड आइटम जो है वो ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है, उसको बोलते हैं हम कैलोरीफिक वैल्यू। मतलब एक फूड आइटम का ब्रेकडाउन होने पर जितनी एनर्जी रिलीज होती है उस एनर्जी के अमाउंट को हम बोलते हैं calorific value. The amount of energy, the amount of energy released when 1 gram of food item is oxidized. एक ग्राम, 1 ग्राम जब फूड आइटम जो है वो ऑक्सीडाइज्ड हो रहा है, उसके ऑक्सीडेशन पर जो एनर्जी रिलीज हो रही है उसको बोलते हैं कैलोरीफिक वैल्यू। अब ये डिपेंड करती है, अब ये, अ, इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो डिपेंड करता है कि पर्सन की एज क्या है, क्योंकि जो छोटे बच्चे होते हैं या टीनेजर्स होते हैं उनको एनर्जी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है एज़ कंपेयर टू एडल्ट्स। तो, अ, उस, उस केस में इन, इनकी जो वैल्यू होगी वो अलग-अलग होगी, जेंडर पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल वुमेन है, उनको लेस एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है एज़ कंपेयर टू मैन, तो वो उस पर भी डिपेंड कर रहा है। थर्ड, ये जो है कुछ फैक्टर्स है जिस पे डिपेंड करता है। थर्ड है जैसे आ, उसका काम क्या है, वर्क क्या है, वर्क टाइप क्या है। जैसे कोई लेबर है या कोई रिक्शा जो है वो चला रहा है तो उसको एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है एज़ कंपेयर उसको जो आराम से ऑफिस में बैठ के काम कर रहा है अपनी चेयर पे। तो ये डिपेंड करता है कि उसका वर्क कैसा है, उसकी एज क्या है और उसका जेंडर क्या है। तो calorific value in three factors पे डिपेंड करती है। First age, second one is gender and third one is work type. तो इन पर जो है कैलोरीफिक वैल्यू डिपेंड करती है, एज पर डिपेंड करेगी, हर पर्सन के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए ये वैल्यू अलग होगी। जेंडर पे डिपेंड करती है, वुमेंस के लिए, मेन के लिए ये अलग होगी। वर्क टाइप जो बहुत ज़्यादा लेबर वाला वर्क कर रहे हैं या रिक्शा चला रहे हैं या बाहर कोई भी हैवी वर्क कर रहे हैं, उनको एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू उनको जो ऑफिस में बैठे हैं या चेयर पे बैठ के अपना काम कर रहे हैं उनके कंपैरिजन में। तो ये डिपेंड करता है इन तीन फैक्टर्स पे वैल्यू कि उनकी वैल्यू क्या होगी। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे food fads. Food fads means misconception related to consuming food items. Food item से रिलेटेड बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं जो अभी हम डिस्कस करेंगे, उनको बोलते हैं food fads. Fads means misconception और मिथ। अब बहुत सारा मिसकंसेप्शन है बहुत सारे फूड्स को लेकर कि फॉर एग्जांपल कि अगर हम फ़िश को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो हम बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाएंगे, या फिर अगर हम लेडी फिंगर को बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो हम मैथ्स में बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। तो ये सब जो है मिसकंसेप्शन है कुछ फूड को लेके, जैसे चॉकलेट्स का अगर बहुत ज़्यादा कंजप्शन करते हैं तो एकने हो जाता है। तो ये सारे मिसकंसेप्शन हैं जिनको फैट्स कहा जाता है। तो बाय कंज्यूमिंग लेडी फिंगर तो जो मैथ्स है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है बच्चों की, या फिर आ, बहुत ज़्यादा फ़िश खाने से इंटेलिजेंट हो जाते हैं, या चॉकलेट्स बहुत ज़्यादा जो है कंज्यूम करने से एकने हो जाता है। तो ये सारे ये जो है कुछ मिसकंसेप्शन है फूड से रिलेटेड। अब मार्केट में जो है ऐसे बहुत ज़्यादा जो है मिसकंसेप्शन जो है बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं अपने महंगे महंगे जो फूड प्रोडक्ट या फूड आइटम है उनको बेचने के लिए कि अगर आप ये कंज्यूम करोगे तो ये पावर इंक्रीज़ होगी, वो कंज्यूम करोगे, वैसा वाला प्रोडक्ट कंज्यूम करोगे तो उससे आप इंटेलिजेंट हो जाओगे, मैथ्स अच्छी हो जाएगी, साइंस अच्छी हो जाएगी। ये सब जो है मिसकंसेप्शन है फूड्स को रिलेटेड, क्योंकि उनको क्या करना है, अपने फूड आइटम को जो है वो बहुत ज़्यादा सोल्ड करना है, सेल करना है, इस वजह से वो ये मिसकंसेप्शन जो है, ये मिथ जो है वो फैले हुए हैं। लेकिन अगर हमें वाकई में हर चीज़ अपनी बहुत ज़्यादा अच्छी या बेटर बनानी है तो वो सब कैसी होगी, बैलेंस डाइट से, क्योंकि बैलेंस डाइट में सब कुछ प्रेजेंट होगा। हमने जैसे विटामिन्स या मिनरल्स पढ़े थे तो हमने पढ़ा था विटामिन्स में विटामिन्स क्या क्या करें। जैसे अगर हम विटामिन ए का कंजप्शन करते हैं, हमारी डाइट में विटामिन ए है तो हमारी हेयर, स्किन जो है, आइज़ जो है वो बहुत अच्छी हो जाएंगी। अगर कुछ मिनरल जैसे कैल्शियम हम ले रहे हैं या विटामिन डी हम ले रहे हैं तो हमारी बोन्स जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। तो वो सारा जो है, अगर हमें एक हेल्दी, अपनी बॉडी को हेल्दी रखना है तो वो तभी होगा जब हम एक प्रॉपर बैलेंस डाइट लेंगे, ना कि अगर जो मिसकंसेप्शन फैले हुए हैं मार्केट में उन पे ना ध्यान देते हुए हम सिर्फ अगर बैलेंस डाइट को कंज्यूम करते हैं तो हम बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगे। तो ये था आज के लेक्चर में कि हमने सबसे पहले देखा माइक्रो न्यूट्रिएंट रफेज, जिसको हम फाइबर्स भी बोलते हैं। ये कोई एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर रहा है, ना ही हमारा ह्यूमन जो हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम ना इसको डाइजेस्ट कर पाता है, लेकिन फिर भी ये ज़रूरी है प्रॉपर डाइजेशन के लिए। बल्क ऐड करता है ये फूड को, बल्कीनेस देगा फूड को, ये कॉन्स्टिपेशन को प्रिवेंट करता है, फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में मिलेगा और हम इसे फाइबर्स भी बोलते हैं। उसके बाद ये फूड रिलेटेड कुछ फैक्ट्स हमने देखे, जिसमें सबसे पहले था बैलेंस डाइट। ऐसी डाइट जिसमें जो सारे न्यूट्रिएंट है वो एक राइट प्रपोर्शन में प्रेजेंट है, उसको हम बोलते हैं बैलेंस डाइट। उसमें कार्बोहाइड्रेट 60%, फैट्स जो है वो 15%, प्रोटीन्स 25%, विटामिन्स एंड मिनरल जो है वो ट्रेस अमाउंट में या माइन्यूट अमाउंट में। अब बैलेंस डाइट से रिलेटेड टर्म है डिफिशियंसी डिसीज़। डिफिशियंसी डिसीज़ क्या होता है, अगर हमारी डाइट में किसी एक न्यूट्रिएंट की बहुत ज़्यादा कमी हो रही है या किसी एक न्यूट्रिएंट की कमी होने से अगर हमें कोई डिसीज़ हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं डिफिशियंसी डिसीज़। तो एक टर्म इससे रिलेटेड है deficiency disease. Disease due to the lack of any nutrient. Diet में ऐसा कोई भी न्यूट्रिएंट है या आ, किसी न्यूट्रिएंट की बॉडी में कमी होने से अगर हमें कोई डिसीज़ हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं डिफिशियंसी डिसीज़। ये कार्बोहाइड्रेट की वजह से भी हो सकता है, जैसे कार्बोहाइड्रेट है, अब कार्बोहाइड्रेट की डिफिशियंसी हो गई बॉडी के अंदर तो कार्बोहाइड्रेट हमें क्या प्रोवाइड कर रहा है, सबसे ज़्यादा एनर्जी जो है हमें कार्बोहाइड्रेट से मिल रही है, तो हमारा जो स्टेमिना है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, किसी भी वर्क करने की हमारे अंदर जो है वो एनर्जी नहीं रहेगी।
तो कार्बोहाइड्रेट की डिफिशिएंसी से ये हो गया। अगर कैल्शियम का डिफिशिएंसी हो रही है बॉडी के अंदर तो जो बोन्स है वो क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा वीक हो जाएगी। अगर बच्चों में बहुत ज़्यादा वीक हो गई, कैल्शियम की कमी हो रही है तो उनको रिकेट्स हो जाएगा। और अगर एडल्ट्स में है तो ऑस्टियोपोरोसिस डिसीज़ होता है, जिसमें जो जो हड्डियाँ हैं, जो बोन्स हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं। तो इनकी डिफिशिएंसी से डिसीज़ जो हो रहे हैं उनको बोलते हैं हम डिफिशिएंसी डिसीज़। वो विटामिन से भी हो सकते हैं, मिनरल्स जैसे हमने आयरन आयरन पढ़ा था, आयरन जो है वो क्या करता है, फॉर्मेशन करता है हीमोग्लोबिन का। लेकिन अगर अब आयरन की कमी हो गई बॉडी में तो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन नहीं होगा, अल्टीमेटली क्या होगा, हमारे अंदर ब्लड की कमी आ जाएगी। हमें उस कमी को, उस कंडीशन या सिचुएशन को बोलते हैं अनेमिया, तो अनेमिया हो जाएगा। तो इनकी डिफिशिएंसी से, इनकी कमियों से जो बीमारियां हो रही हैं बॉडी में उसको बोलते हैं डिफिशिएंसी डिसीज। सबका अपना अलग-अलग होता है, कैल्शियम से अलग होगा, सोडियम से अलग होगा, पोटेशियम से अलग होगा, आयरन से अलग होगा। आयोडीन है, आयोडीन जो है वो थायराइड थायराइड ग्लैंड का जो हार्मोन है थायरॉक्सिन, उसके फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी होता है, वो नहीं हुआ तो गोइटर हो जाएगा। तो ये सारे जो है डिसीज़ इनकी डिफिशिएंसी से होंगे। उसके बाद था कैलोरीफिक वैल्यू, कितने एक ग्राम के फूड आइटम को ऑक्सीडाइज करने पे जितनी एनर्जी रिलीज हो रही है उसको बोलते हैं हम कैलोरीफिक वैल्यू। ये डिपेंड करती है एज पर, जेंडर पर, वर्क टाइप पर, हमने जो अभी डिस्कस किया। फिर कुछ फूड फैट्स थे, मतलब मिसकंसेप्शन या मिथ थे, जैसे लेडी फिंगर खाने से मैथ्स बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, अगर किसी की बहुत ज़्यादा वीक है तो उसको लेडी फिंगर खाना चाहिए तो मैथ्स अच्छी हो जाएगी। फ़िश है तो फ़िश खाओ तो अगर तुम बहुत ज़्यादा वीक हो पढ़ाई में तो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जाओगे। चॉकलेट्स है उससे एकने हो जाता है, स्किन का एक डिसीज़ है वो हो जाएगा। तो ये सारे मिसकंसेप्शन हैं। अगर हमें हमारी बॉडी को हेल्दी रखना है तो हमें बैलेंस डाइट ही कंज्यूम करना चाहिए, जिसमें सारे अमाउंट जो है वो प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट है। अब जो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे कुछ फूड एडिटिव्स, फूड को के टेस्ट को, फ्लेवर को इंक्रीज़ करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा जो उसमें मटेरियल ऐड किए जाते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे जंक फूड क्या होता है या कुछ जंक फूड के बारे में हेल्दी कुकिंग प्रैक्टिसेस क्या होती हैं, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you.